ये किसके फोन सुन रहे हैं? आईएसआई जो है ये किसके फोन सुन रहा है भाई? क्या india में, india में, india में किसी के फोन सुन रहा है? क्या इनके पास वो टेक्नोलॉजी है कि india में किसी जनरल का या किसी बहुत बड़े नेशनल सिक्योरिटी के बंदे का फोन टैप करें और रिकॉर्ड करें कॉन्वर्सेशन? आईएसआई बहुत पहले से कन्वर्सेशन टैप करती आई है। जब से कॉन्वर्सेशन टैप करने की टेक्नोलॉजी pakistan में आई है, आईएसआई इसको टैप करती चली आई है।
अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग लशपश होंगे। Welcome to true reacts. आज हम लोग आपके साथ major gaurav arya का वीडियो देखने लगे हैं। pakistan में एक बहुत ही अफसोसनाक स्टेप लिया गया। वो अफसोसनाक स्टेप क्या है? वो स्टेप ये है कि pakistan की जो सरकार है, pakistan की गवर्नमेंट जो है, वो डीपली जाके देख सकती है, कॉल रिकॉर्डिंग्स को सुन सकती है, कॉल रिकॉर्डिंग्स की रैकी कर सकती है, सिर्फ किस नाम पे?
हम्म।
नेशनल सिक्योरिटी के नाम पे। बड़े अफसोस ना अफसोस से कहना पड़ता है कि इस तरह का स्टेप pakistan की हुकूमत ने लिया है। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
किसी भी बंदे का।
हाँ, किसी का भी ओरिजिनल जो पीटीए के अंडर आते हैं, ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में। अगर आप इनको सपोर्ट एंड सब्सक्राइब करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में जाके आप कर सकते हैं। वीडियो पर हम करते हैं स्टार्ट।
स्टार्ट।
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं majorly right. दोस्तों, pakistan के इतिहास में कई बार मार्शल लॉ लगे और लोग ये कहते हैं कि जब मार्शल लॉ नहीं भी लगा pakistan में, तब भी जो डेमोक्रेटिक डिक्टेटर्स थे, यानी कि वो डेमोक्रेसी पसंद नेता जिन्होंने डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र का जामा तो पहना, एक कवर तो ओढ़ाया दुनिया को सामने समझाने के लिए कि भैया हम you know we are actually democrats थे, वो भी डिक्टेटर, और वो भी आर्मी चीफ के आशीर्वाद से, पाकिस्तानी फौज के आशीर्वाद से अपने काम धंधे पे लगे हुए थे। एक स्मोक स्क्रीन है pakistan में। अब लेटेस्ट खबर क्या आई है, मैं ये बातें क्यों कर रहा हूं आपसे? मैं काफी समय से ये कह रहा हूं कि pakistan में सॉफ्ट कू हो चुका है। कू यानी कि तख्ता पलट, यानी कि जब फौज तख्ता पलट करती है किसी देश में तो उसको कू कहते हैं। वैसे भी कोई तख्ता पलट कर दे उसको कू कहते हैं। लेकिन आप बोलेंगे यार जनरल आसिम मुनीर तो आर्मी चीफ है, जो प्राइम मिनिस्टर है वो शहबाज शरीफ है, जो प्रेसिडेंट है वो जरदारी है, तो फिर एंगल क्या है? ये आर्मी का कू कैसे हो गया? आर्मी का कू ऐसे हो गया दोस्तों क्योंकि आपके सारे इंस्टीट्यूशंस को, pakistan में वैसे ही इंस्टीट्यूशन चरमराते फिरते हैं, उनमें वैसे ही ज्यादा they have no legs the institutions in Pakistan, उसको जब आप कॉम्प्रोमाइज कर देते हैं, जब आप उसको कॉम्प्रोमाइज कर देते हैं, फिर क्या होता है कि आपका आर्मी चीफ प्रेसिडेंट हाउस में बैठे न बैठे, then that is a matter of academic disagreement, फिर उसमें ज्यादा उन तिलों में तेल नहीं है। अब मैं दो तीन चीजें आपको बताता हूं, लेटेस्ट क्या हुआ है, फिर मैं आपको और एग्जांपल दूंगा। लेटेस्ट ये हुआ है दोस्तों, pakistan में ministry of information technology and telecommunication में यह बोला है उन्होंने कि साहब, इनफैक्ट इनका लॉ मिनिस्टर आजिम नजीर तारड़ ने यह बताया है नेशनल असेंबली को, नेशनल असेंबली हम लोग पार्लियामेंट कहते हैं, पाकिस्तानी उसको नेशनल असेंबली कहते हैं, कि गवर्नमेंट ने प्रीमियर Intelligence Agency, जो pakistan की प्रीमियर Intelligence Agency है, यानी कि the inter services intelligence ISI को यह बोला है कि आप इंटरसेप्ट कर सकते हैं, आप सुन सकते हैं, आप रिकॉर्ड कर सकते हैं कॉल्स और मैसेजेस, और आप नेशनल सिक्योरिटी के इंटरेस्ट में कॉल को ट्रेस कर सकते हैं और आप सब कुछ कर सकते हैं। और in the apprehension of a crime under section 54 of the Pakistan communication reorganisation act 1996। अब ये कह रहे हैं कि ये जो लॉ है ये नया नहीं है, 1996 में आया था, लेकिन इसको मजबूत कर दिया गया है, ब्ला ब्ला ब्ला। अब, अब अच्छा, इसमें एक और चीज है कि attorney general of pakistan Mansoor Usman Awan ने बोला हाई कोर्ट को during the hearing of a petition filed by ex premier Imran Khan spouse Bushra Bibi was seeking action against a leaked conversation allegedly featuring her and PTI leader Latif Khosa. अब मैं आपको दो तीन बातें बताता हूं दोस्तों इसमें, ये तो मैंने पढ़ के आपको बता दिया मोटा मोटी क्या है। बात यह है कि आईएसआई बहुत पहले से कन्वर्सेशन टैप करती आई है। जब से कॉन्वर्सेशन टैप करने की टेक्नोलॉजी pakistan में आई है, आईएसआई इसको टैप करती चली आई है। और ये pakistan में हो क्यों रहा है? ये कह रहे हैं नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट है। ठीक है, अब pakistan को नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट तीन जगह से है, यानी कि अगर एक्सटर्नल थ्रेट की बात करें, ओके, india, अफगानिस्तान, ईरान, वो ठीक है, अफगानिस्तान और ईरान के बारे में ये लोग झूठ बोलते रहते हैं कि साडा इस्लामी बिरादर मुल्क है, एक दूसरे के गले काटेंगे, इस्लामी मुल्क है, ये सब है, है करके झूठ बोलते हैं, एक दूसरे के गले काटने में लगे हुए हैं, ठीक है ना। तालिबान तो डेली आके ठोकता है उनको। ये किसके फोन सुन रहे हैं? आईएसआई जो है ये किसके फोन सुन रहा है भाई? क्या india में, india में, india में किसी के फोन सुन रहा है? हैं? क्या इनके पास वो टेक्नोलॉजी है कि india में किसी जनरल का या किसी बहुत बड़े नेशनल सिक्योरिटी के बंदे का फोन टैप करें और रिकॉर्ड करें कॉन्वर्सेशन? क्या ये अफगान में, अफगानिस्तान में जो तालिबान है, क्या उनके फोन टैप कर रहा है? या ये ईरान में Islamic Republican Guard Corps IRGC के फोन टैप, ये फोन टैप किसके कर रहा है ये? अब मैं आपको बताता हूं pakistan में क्या प्रॉब्लम है दोस्तों। सिविलाइज्ड वर्ल्ड में जनरली क्या होता है कि Intelligence Agency जो होती है एक्सटर्नल और इंटरनल, वो अलग-अलग होती है। उदाहरण के लिए भारत, मैं भारत का उदाहरण देता हूं। भारत में जो डोमेस्टिक इंटेलिजेंस है, यानी कि जो अंदर की बात है, भारत के अंदर क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अलग-अलग चीज के लिए अलग-अलग विभागों को दी गई है। उदाहरण के लिए intelligence bureau, intelligence bureau is the largest intelligence organisation for domestic intelligence, local intelligence, वो इंटेलिजेंस ब्यूरो करता है, ठीक है जी। इंटेलिजेंस ब्यूरो के अलावा आपके पास एनआईए है जो कि एंटी टेररिज्म के एफर्ट्स करता है।
फिर आपका एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है, फिर आपकी सीबीआई है, ये सब अंदर के काम करते हैं। अब सबके काम अलग अलग हैं दोस्तों, सब ये डुप्लीकेशन नहीं है, इसमें काम अलग अलग है। एनआईए अलग ही चीज कर रहा है, आईबी अलग चीज कर रहा है, ईडी अलग चीज कर रहा है, सीबीआई अलग चीज कर रहा है, राइट। और अगर आप सिर्फ डोमेस्टिक इंटेलिजेंस हार्डकोर के बारे में बात करें, that IB is the nodal agency that does that, intelligence bureau. जो फॉरेन इंटेलिजेंस है उसके लिए हमारे पास है research and analysis wing, RNAW, जिसको आम लोग रॉ बोलते हैं। अमेरिका में जो इंटरनल है होमलैंड, उसमें होमलैंड सिक्योरिटी है जो कि एंटी टेरर का काम करती है, वैसे उनकी एफबीआई देखती है, फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। लेकिन जो बाहर का है, बाहर का मैटर है, फॉरेन का है, वो देखती है सीआईए। उसी प्रकार से यूके में आपने सुना होगा MI five, MI six, you you hear about all these things. Pakistan में आईएसआई सब कुछ करती है, pakistan में आईएसआई सब कुछ करती है दोस्तों, और आईएसआई डिसाइड करती है फॉरेन का क्या है, डोमेस्टिक का क्या है, इसको क्या करना है, इसको क्या करना है। और भी Intelligence एजेंसीज हैं, आईबी pakistan में भी है। It is the same intelligence bureau भाई। जब अंग्रेज थे, जब अंग्रेज थे तब आईएसआई थोड़ा ना थी, तब रॉ थोड़ा ना थी, ये तो बाद में बनी है। ओरिजिनल तो आईबी थी, इंटेलिजेंस ब्यूरो भारत में भी और pakistan में भी। उससे टूट के भारत में आईबी से टूट के रॉ बना, राइट। pakistan में ओरिजिनल आईबी था, वही आईबी जिसका भारत में बंटवारा, जैसे बंटवारा हुआ ना, भारतीय सेना का भी बंटवारा हुआ, नौसेना का, वायुसेना का, सबका बंटवारा हुआ। तो जब इसका बंटवारा हुआ इंटेलिजेंस एजेंसी, तो आईबी वहां पे है, वही वही आईबी है अंग्रेजों की बनाई हुई। फिर वहां पे मिलिट्री इंटेलिजेंस आ गई, मिलिट्री इंटेलिजेंस india में भी है। लेकिन इन सब का, ये जितनी भी एजेंसीज हैं और दर्जनों भर एजेंसीज हैं pakistan में जो खुफिया काम करती हैं, सबका जो बॉस है वो आईएसआई है। भारत में ऐसा नहीं है। ISI is the super agency. आप आईएसआई को रोक नहीं सकते, टोक नहीं सकते, आप आईएसआई को क्वेश्चन नहीं कर सकते। आईएसआई का बजट का कोई ओवरव्यू नहीं है, कोई पार्लियामेंट्री ओवरव्यू नहीं है या रिव्यू नहीं है, या फिर ISI pretty much does what ISI wants. और pakistan में सबसे बड़ी प्रॉब्लम, अब ये कह रहे हैं कि हम लोगों की कन्वर्सेशन सुनेंगे। किसकी कन्वर्सेशन सुनेंगे? मैंने वही पूछ रहा हूं ना, किसकी? आप india में किसकी, जो कोई कोई कोर कमांडर है उसकी कन्वर्सेशन सुनेंगे, किसकी सुनेंगे? ये लोग सुनेंगे अपने लोगों की कन्वर्सेशन। ये जो है ना, मैंने सॉफ्ट कू की बात करी थी जब मैंने शुरू, यही सॉफ्ट कू है। अब आपने लोगों के दिमाग में एक खौफ भर दिया कि अब तो सरकार ने भी अलाउ कर दिया आईएसआई को, अब तो यह बात हो गई है नेशनल असेंबली में, यानी कि pakistan की पार्लियामेंट में यह बात हो गई है, pakistan की संसद में यह डिसाइड हो गया है कि आईएसआई सुन सकती है।
आईएसआई को कौन रोकेगा, कौन टोकेगा आईएसआई को? भाई अगर कल आईएसआई चाहे तख्ता पलट करना, वो तो पहले भी करती है, ये कोई नई बात नहीं pakistan के लिए, लेकिन अब कितना आसान हो गया है। Today there are no repercussions. अगर सरकार बदलती है और कल इमरान खान फिर बन जाता है प्राइम मिनिस्टर, तो ये बोलेंगे पार्लियामेंट ने अप्रूव करा यार, ये सुनेंगे। इमरान खान बात करेगा किसी और से, उसकी बात सुनेंगे ये लोग, राइट? कोई किसी से बात करेगा। अच्छा, जब ये चीजें होती है ना कि आपने किसी एजेंसी को बोल दिया कि आपकी मर्जी, आप जिसके फोन कॉल सुन, फिर क्या होता है कि आप किसी को भी नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट बना सकते हैं, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी के लिए ही परमिशन इनको मिली है कि there are national security threats. तो हां, क्या इसका नेशनल सिक्योरिटी के जो खिलाफ थ्रेट हैं, क्या उनके लड़ने के लिए ये चीज काम आएगी? बिल्कुल काम आएगी। मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल काम नहीं आएगी, बिल्कुल काम आएगी। अब तहरीक तालिबान है, वो अगर pakistan के अंदर ऑपरेट कर रहे हैं और वो अगर मोबाइल फोन से बात करते हैं या किसी और जरिए से कम्युनिकेट करते हैं, इनको फट से पता लग जाएगा। लेकिन भाइयों, ये तो उनको पहले भी पता लग रहा था। अगर किसी पाकिस्तानी को या किसी इंडियन को यह गलतफहमी है कि आईएसआई वेट कर रही थी पार्लियामेंट के अप्रूवल का तभी फोन टैप, प्लीज। इमरान खान की रिकॉर्डेड कन्वर्सेशंस हैं, वो किसने करी रिकॉर्ड? बुशरा बीबी जो इमरान खान की वाइफ है, उसकी कन्वर्सेशंस रिकॉर्डेड है, ये किसने करी? दसियों लोगों की कन्वर्सेशंस रिकॉर्डेड है, दसियों लोगों की pakistan में। सबकी कॉन्वर्सेशंस रिकॉर्ड करके कौन किससे बात कर रहा है, कौन किससे बात कर रहा है, पूरी लंबी लंबी आप, आप जाइए यूट्यूब में, आपको पता लग जाएगा pakistan में किसने किसकी कन्वर्सेशन कैसे रिकॉर्ड करी। व्हाट्सएप कॉल रिकॉर्ड कर रखे हैं, ये रिकॉर्ड कर रखा, वो रिकॉर्ड कर रखा, दुनिया भर की चीजें रिकॉर्ड कर रखी हैं इन लोगों ने। तो क्या ये पार्लियामेंट की परमिशन से करा था इन लोगों ने पहले? नहीं, not at all. It was never done with the parliament. ये, ये अपने आप में आईएसआई अपने आप में पार्लियामेंट है। इसलिए मैं बार बार कहता हूं, कू हो गया सॉफ्ट कू। फौजें भी नहीं चढ़ी ऐवान सदर में, प्रेसिडेंशियल पैलेस के अंदर पाकिस्तानी फौज नहीं घुसी, ट्रिपल वन ब्रिगेड को एक्टिवेट नहीं करा, general Asim Munir president of Pakistan नहीं बना। लेकिन जनरल आसिम मुनीर बॉस है। क्यों? जनरल आसिम मुनीर चाहता है कि जिस बंदा जो सबसे पॉपुलर लीडर है pakistan का, ठीक है जी, सबसे पॉपुलर लीडर pakistan की हिस्ट्री में, मोर पॉपुलर देन मोहम्मद अली जिन्ना जिसने pakistan बनाया, उससे ज्यादा पॉपुलर लीडर है, डालो उसको जेल में, डालो उसको जेल में, डाल दिया। भाई आपको कोई ना कोई चार्ज तो आपको दिखाना पड़ेगा, कागज तो आपको पूरे करने पड़ेंगे। इन्होंने मर्डर के केस में, मर्डर के केस में इन्होंने जुल्फिकार अली भुट्टो को पाकिस्तानी फौज ने टांग दिया था मर्डर के केस में, बोल दिया उसने मर्डर कराए कराए कराए। एक they got a जज who complied with the army chief's order. उस समय आर्मी चीफ और सर्वे सर्वा pakistan का मिलिट्री डिक्टेटर जियाउल हक हुआ करता था, कर दिया इन लोगों ने। वैसे ही इन्होंने इमरान खान के साथ वही गेम करा है, इमरान खान को डाल दिया जेल में, राइट। ये पहली चीज। दूसरी चीज, वो जो अरशद शरीफ, क्या नाम था वो जर्नलिस्ट, जिसको वो I think he he was there in Kenya, जिसका मर्डर करवा दिया, वो इनके खिलाफ लिखता था, ठोको।
इसको ठोक, इमरान रियाज खान ठोको, मतीउल्लाह जान ठोको, असद तूर हाथ तोड़ो। तो ये क्या है? This these are strong arm tactics. Hamid Mir को गोली मार दी छाती पे दो। हामिद मीर जो पाकिस्तानी जर्नलिज्म का सबसे बड़ा नाम है, आप उससे डिसएग्री करें अग्री करें वो बात की बात है, पाकिस्तानी जर्नलिज्म में हामिद मीर से बड़ा कोई नाम नहीं है। As a face, as a brand, Hamid Mir से बड़ा कोई नाम नहीं है। ठोक दी दो गोली उसकी छाती में। तो भाई आप ये सोचिए ना कि और जब मिलिट्री राज होता है तो और क्या होता है? ये सब चीजें तो हो रही है ना मिलिट्री राज वाली। आर्मी चीफ नहीं बैठा प्रेसिडेंट की कुर्सी में, उससे क्या फर्क पड़ता है? काम तो सारे वही कर रहा है भाई। किताबों में क्या लिखा है इसकी कोई वैल्यू नहीं है। मैं आपको आज बता रहा हूं बड़ी कड़वी बात, और जिसको बुरी लगे लगती रहे। किताबों में क्या लिखा है उसकी कोई वैल्यू नहीं है। वैल्यू ये है जो जमीन में हो रहा है, ऑन ग्राउंड जो हो रहा है, दैट इज व्हाट काउंट्स. जिसको कहते हैं ना अमल, आपका अमल क्या है, अमल काउंट करता है। बातें तो हर जगह अच्छी अच्छी लिखी रहती हैं, अमल क्या है ये बताइए। तो पाकिस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन में अच्छी अच्छी बातें लिखी होंगी, नो डाउट, मैं मना नहीं कर रहा, मैंने तो पढ़ा नहीं कभी, कुछ कुछ एक्सेप्ट्स पढ़े, but I have not read the entire constitution of Pakistan. लेकिन यार आप ये सोचिए किस तरीके से इस चीज को घुमाए, ये कितना बड़ा पावर है आईएसआई के हाथ में, खुफिया एजेंसी जिसको प्रोटेक्ट करना चाहिए सिर्फ एक्सटर्नल थ्रेट्स। अगर pakistan, मैं बता रहा हूं, दिस कॉन्टिन्यूस इंटरफेरेंस अगर pakistan करना चाहता है तो आप आईएसआई को, मैं आपको आज बता रहा हूं, और ये पाकिस्तानियों को बड़ी गलतफहमी है कि नंबर वन एजेंसी है, तुम्हारी घटिया तरीन एजेंसी है, उसके दो कौड़ी की चीज नहीं है इसके पास। ना इसके पास बजट है, ना इसके पास ढंग के बंदे हैं, ना इसके पास टेक्नोलॉजी है। यही टेक्नोलॉजी है कि we go ले गए, इसको उठा के ले गए, उसको चार बार मारा, चार बार पीटा, उसके साथ जिनसी ज्यादती की, उसकी बेइज्जती करी, उसका वीडियो बना दिया, उसके कपड़े उतार के। इससे ज्यादा ऐसा ही आज तक कुछ नहीं कर पाई किसी का। मैं पाकिस्तानी उससे एक सवाल पूछता हूं, रोज तुम्हारे यहां अटैक होते हैं, रोज तुम्हारे यहां अटैक होते हैं, राइट, डेली के डेली। मैं ये जानना चाहता हूं आईएसआई को कभी क्यों नहीं पता लगता? बाकी दुनिया नालायक है, चलो रॉ भी खराब है, सीआईए भी खराब है, मोसाद भी खराब है, हम कह रहे हैं पूरी दुनिया खराब है, तुम्हारी एजेंसी नंबर वन है। तुम्हारी नंबर वन एजेंसी को कैसे नहीं पता लगता यार, ये बताओ। अगर इतनी बड़ी नंबर वन है, हम तो सब, हमारे जो हमारी एजेंसीज हैं भारत की, अमेरिका की, चाइना की, ये सब चलो ये सब बेकार है आईएसआई के सामने, आईएसआई टॉप है। फिर क्या कर लिया तुम्हारी टॉप ने? मैं यही आपको कह रहा हूं, pakistan में दोस्तों मिलिट्री कू हो गया है, इट्स अ सॉफ्ट कू, और यही दिखाता है कि जितने ड्रैकोनियन मेजर्स हैं, किसी को उठा लो, किसी को भी गोली मार दो। एक और मैं नाम भूल रहा हूं, उसके वीडियोस आते हैं, मैं उसके बंदे का नाम भूल गया, वो कराची बेस्ड जर्नलिस्ट है, उसकी सिस्टर थी, उसकी वाइफ थी, उसके शायद पेरेंट्स थे नहीं थे पता नहीं, उसके घर में घुस के मारा। उसका मैंने वीडियो देखा, मैं बंदे का, मैं उस पता नहीं क्यों उसका नाम मैं मेरे दिमाग से निकल जाता, उसके घर में घुस के मारा। अब वो कह रहा है किसी मौलवी मौलाना ने पिटवा दिया, किसी ने पिटवा दिया। pakistan में दिस इज वेरी कॉमन यार, क्योंकि इस मौलवी मौलाना के भी आईएसआई के साथ, आर्मी के साथ कनेक्शन होंगे, वरना इतना खुला कौन घूम सकता है भाई। तो pakistan का लेटेस्ट लॉ ये कहता है कि आईएसआई का जो अफसर बैठा है वो आपको क्या आईएसआई का डीजी साइन करेगा? He does not have the time यार, आईएसआई के डीजी के पास टाइम नहीं है। वो कैप्टन, मेजर, कर्नल, इस लेवल के लोग डिसाइड करेंगे कि उस बंदे का फोन टैप करना है, इस बंदे का फोन टैप करना है, उसको वहां से उठाओ। They will take the calls, और उनसे कोई सवाल जवाब पूछने वाला नहीं है, क्योंकि pakistan की पार्लियामेंट ने बोल दिया टैप करो, उठा लो।
हम्म
बात यह है कि जो बात उन्होंने की है कि ये जो कानून पास हुआ है कि हम किसी भी कॉल ट्रेस करें, और जहाँ से बात स्टार्ट हुई थी कि किसी भी कॉल ट्रेस करें और किसी को भी उठा लें, तो कॉल ट्रेस करने की अगर बात है तो कॉल ट्रेस तो पहले भी होती थी, ये तो कौन सा फर्स्ट टाइम हुआ है, ये तो लॉ में
हम्म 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 बस ये कि उसको एक, एक पेपर पे लिख दिया,
वो कौन कर रहा था वो बात बात की है, लेकिन हो तो रही थी ना।
यही फ़र्क है। हम्म हम्म
हमने मरियम नवाज की भी देखी जो कॉल लीक हुई थी, इमरान खान की भी देखी, और हाँ हम यूट्यूब बड़ी बड़ी है जिस पे हम जाके देख सकते हैं कि पता नहीं किस किस की कॉल इस तरह लीक हुई हैं, जो कि होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए वो बात ही बात की है, लेकिन हुई तो है ना।
हम्म काफ़ी सारी ऐसी पीछे पर्सनैलिटीज़ हैं जिनकी कॉल इस तरह लीक हुई है। हाँ। हम्म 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 हाँ हाँ
व्हाट्सएप कॉल होगी या फ़ोन कॉल वैसे होगी, अदर
हाँ, बस ये कि ये सारा मामला चल रहा है, पहले भी ये सारा कुछ होता रहा है, लेकिन क्या है कि ढकी छुपी चीज़, ढकी छुपे अंदाज में होता रहा है। अब उन्होंने इसको पब्लिकली कर दिया, इसको पेपर पे लिख दिया ताकि खौफ हरास और ज़्यादा फैलाया जा सके, आवाम को और ज़्यादा डराया जा सके, और जो पोटेंशियल ख़तरा है जिसको वो लोग ख़तरा समझते हैं, उस ख़तरे को किसी तरह काइनेटिक में कन्वर्ट होने से पहले, उसको किसी तरह शक्ल में आने से पहले ख़त्म कर दिया जाए। इसका मकसद सिर्फ ये है, क्योंकि ये काम पहले भी हो रहा था। अब उनका अगर ये, ये काम करने से उनका आधा मसला हल हो जाता है, आधा नहीं भी अगर ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट भी हो जाता है तो उनका काम कम हो जाता है ना। तो उन्होंने सिर्फ ये किया इसलिए कि हम किसी तरह जितने भी लोग सोच सकते हैं इस बारे में तो वो लोग ये काम ही ना करें। जब उनको पता चल जाएगा अच्छा यार ये तो अब लीगल हो गए, क्योंकि अब ज़ाहिर है कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक ही है ना, पार्लियामेंट में सब कुछ किया ना, तो अब तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आ गए, तो अब जब कोर्ट में भी जाएंगे तो कोर्ट भी नहीं पकड़ सकती, क्योंकि अब वो जब कानून के हिसाब से चलती है ना कोर्ट, कोर्ट ऐसे तो नहीं ना कि सही गलत क्या है, उसने सही गलत जो भी देखना है वो कोर्ट उसने आइन के मुताबिक देखना है, उस मुल्क के आइन के मुताबिक उसने फैसले करने हैं।
हम्म हम्म
तो उन्होंने सिर्फ खौफ व हरास फैलाने के लिए, अपना पोटेंशियल ख़तरे को बिल्कुल ख़त्म करने के लिए कि हमें ज़्यादा इस तरह की जो एंट्रीज़ हैं उनके साथ डील ना करना पड़े, और हमें जो ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव परसेंट या थर्टी परसेंट जितनी भी पोटेंशियल डेंजर कन्वर्ट हो जाता है, लोग जो फिजिकली आगे सारे इस तरह के काम करते हैं, वो हमें उनसे डील ना करना पड़े और ये काम उधर ही दब जाए, अपनी मौत आप मर जाए। तो सिर्फ इसका मकसद ये है। फ़र्क पहले भी कोई भी नहीं था, आज भी कोई भी नहीं है। पहले दिन से सिविलियन के पास जो है वो पावर नहीं थी और आज भी नहीं है। उसको बस एक शो ये करवाना कि आवाम के अंदर एक खौफ हरास फैलाने के लिए, इससे ज़्यादा मेरा नहीं ख्याल कि इसका कोई है। ये था हम लोग का ओपिनियन, आप लोगों ने अपने ओपिनियन comment में लाजमी बताने। मिलेंगे फिर हम आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।
अल्लाह हाफ़िज़।